हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बरगाव निकर जेदपुरा बांध पर बने ब्रिश से सटे रोड के आगे का हिसा तूड गया साल हुई भारी बारिश अतीव रुष्टी में तूड गया था बांध के गेट नहीं खुले गए थे और बारिश जादा होने से पानी के तेस प्रभाव ने तोड दिया था जिससे ब्रिश के आगे पर्शिम भाग में नीचे वेकलिप रास्ता बनाया गया जिसके एक साल होने के बाद भी ब्रिश का कार्या पुरा नहीं हुआ रास्ता बंध होने के कगार पर पहुँच गया था कई बाद जागरोट टैंश ने खबर प्रकाशित की थी और खबर का असर हुआ खबर का असर होने के बाद कलेक्टर बीयल कोठारी, उपखन अधीकारी हनुमा सिंग राथोड और विदायक नाराय सिंग देवल ने निर्देश दिये है जल्दी से जल्दी जेतपुरा पुल के आगे का हिस्सा बारिश में तुटने से खाई पड़ी है उसको मिठी और पत्थर से भर्नी करके आगे का रस्ता बनाया जाए ताकि शुर्वाती बरसात के सर में बादित नहीं हो भर्नी करके कारयों पुरा किया जा रहा है पानी को पूल के नीचले हिस्से में डायवर किया जाएगा जिससे आवागमन बादित नहीं होगा बढगा मंडार हाइवे से राजिस्तान गुजरात को सिधा जोडने से मार्ग सूचारू हो जाएगा जिससे जनता को वो वहां चालों को परिशनी नहीं होगी बढगाव से जागरुट टीवी के लिए रवी पुरोहित की रिपोर्ट